हेलो स्टूडेंट, तो मेरा नाम है साहिल और आज हम लोग उपस्थित हैं Target Gurukul के शानदार से एप्लीकेशन पर यूट्यूब चैनल पर, जहां हम लोग बात करते हैं कि आपके सेमेस्टर एग्जाम जो आने वाले हैं उस पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होने वाले हैं यूनिट वाइज हम लोग कवर आउट कर रहे हैं। इसके पहले हमने यूनिट फाइव को बात किया था जिसमें आपको definite integral as limit of sum, summation of series, Riemann integration आदि आदि चीजें थी। अब हम लोग जो बात कर रहे होंगे वो बात कर रहे होंगे यूनिट सिक्स करके आपको दिया होगा, जो कि जिसका नाम होगा improper integral, test from, for integral, improper integral, Dirichlet test, comparison test and beta and gamma function. इस सब ये आपके यूनिट में होगा, तो उसके लिए चीज़ें हैं। बीटा एंड गामा फंक्शंस भी होंगे आपको। तो इसमें इस, इस जो सीरीज है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं क्या, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या फिर रिपीटेड क्वेश्चन कह दें आप, तो आप किसी क्वेश्चन बैंक को फॉलो कर रहे होंगे या फिर आप यूट्यूब या किसी चीज़ से आप जब फॉलो कर रहे होंगे तो आप देख रहे होंगे कि आपकी एग्जामिनेशन में कहाँ से क्वेश्चन बन के आए हैं, तो हम लोग वहीं से बात करेंगे, उसका सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड करा रहे होंगे। साथ ही साथ हम लोग एप्लीकेशन पर इसका पीडीएफ भी आपको दे देते हैं, आप व्हाट्सएप पे भी हमसे जुड़ सकते हैं, व्हाट्सएप लिंक भी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। तो आइए हम लोग इसी सीरीज में बात करते हैं कि test convergence of this improper integral. Improper कैसे है भाई? तो आप कहेंगे कि एक लिमिट आपको पता है, लोअर लिमिट पता है, अपर लिमिट आपका इनफाइनाइट हो जा रहा है। हमने कहा है कि जब भी कोई लिमिट इनफाइनाइट हो रहा होता है तो हम कहते हैं क्या, वह इंटीग्रल इम्प्रॉपर है। फिर जब टेस्ट कर कन्वर्जेंसी के लिए कह दिया आप, तो आप कैसे जान पाएंगे कि इस पे कौन सा टेस्ट लगेगा, जैसे डिजिटल टेस्ट लगेगा या फिर म्यू टेस्ट लगेगा, एम एन टेस्ट लगेगा या कौन सा टेस्ट लगेगा, कंपेरिजन टेस्ट लगेगा। इसके लिए हमने थियरी जब पढ़ाया हुआ है तो थियरी में हमने आपको बताया है कि आ, कैसे आप पहचान कर पाएंगे कि इसमें कौन सा टेस्ट लगेगा। तो इसमें देखिए मोटा मोटी तौर पर दो फंक्शन दिए होंगे, एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, एक वन प्लस एक्स स्क्वायर है। तो आप रिलेट कर सकते हैं कि हम लोग कंपैरिजन टेस्ट ही यहाँ पर लगाएंगे तो बेहतरीन होगा, क्योंकि integration one plus x, one by one plus x square भी हमें पता है। तो कंपैरिजन टेस्ट होता है क्या, आप हम लोग डायरेक्टली वही चलते हैं, एक बार देख लेते हैं, क्योंकि हमारे पास स्लाइड उपस्थित है तो हम लोग यही काम करते हैं, तो हम कंपैरिजन टेस्ट को ही एक बार देख लेते हैं। तो देखिए कंपैरिजन टेस्ट में क्या लिखा हुआ है, let two bounded and integrable function, दो बाउंडेड इंटीग्रेबल फंक्शन होंगे f x and phi x in interval a to infinite, ठीक है, यानी कि एक ए होगा और एक लिमिट ए होगा एंड ए एक इनफाइनाइट होगा। And also f x is positive, f x जो होगा वो पॉजिटिव होना चाहिए, एंड फाई एक्स अगर छोटा है, मोड फाई एक्स है छोटा या बराबर एफ एक्स के, ठीक है, if integration a to infinite f x is convergent, यानी कि कहा है जो बड़ा होगा, देखिए इन दोनों फंक्शन में ये एफ एक्स बड़ा है ना, तो एफ एक्स फंक्शन अगर कन्वर्जेंट होगा तो इसका मतलब ये होगा कि जो फाई एक्स होगा, जो phi x integration a to infinite phi x होगा वह आल्सो कन्वर्जेंट होगा, वह भी कन्वर्जेंट होगा। एक तरीका और है कि आप देखिए कि if Phi x, mod phi x greater than mod phi x है, ये फाई एक्स तो आपको गिवन है, ये एफ एक्स आप ढूंढ रहे होंगे, ठीक है। जो गिवन रहता है, जो क्वेश्चन रहता है उसे हम फाई एक्स लेकर चलते हैं, एफ एक्स हम उसे लेकर चलते हैं जो हम एफ एक्स हम मानते हैं कि देखिए कि इससे छोटा एक फंक्शन हमने ढूंढ लिया है, तो इस प्रकार से एफ एक्स आप ढूंढ रहे होंगे और फाई एक्स आपको गिवन होगा क्वेश्चन में। तो कहा है कि जब फाई एक्स है इससे छोटी हमें एफ एक्स मिल जाती है, हम ऐसा एफ एक्स ढूंढ लेते हैं जो फाई एक्स मोड फाई एक्स से छोटी है, तो अब हम क्या कहते हैं कि एफ एक्स यानी कि एफ एक्स is divergent. जब छोटी वाली जो वैल्यू एफ एक्स होगी, यानी कि एफ एक्स जो छोटी है वह डाइवर्जेंट करेगा, यानी कि छोटी वाली जब डाइवर्जेंट करेगी, इसकी नेचर हम पता कर ले रहे हैं कि भाई ये डाइवर्जेंट हो रहा है, तो हम कह देंगे कि तब बड़ी वाली जो फंक्शन है फाई एक्स जो है वह डाइवर्जेंट कर रहा होगा। I think आपको इतनी बातें स्पष्ट हो रही होंगी, I think आपको इतनी बातें स्पष्ट हो रही होंगी। हम कंपैरिजन टेस्ट कब यूज करेंगे, जब दो फंक्शन आपको दिए होंगे, ठीक है, फाई दो फंक्शन आपको नहीं दिए होंगे, जब हम एक ऐसा फंक्शन ढूंढ पा रहे होंगे जो उससे छोटा या बड़ा हो। फाई एक्स आपको दिए हैं और आप एक ऐसा ही एफ एक्स ढूंढ पा रहे हैं जिससे कि आप उस पूरे टर्म को छोटा या बड़ा रिलेट कर पा रहे हो, कंपैरिजन कर पा रहे हो, ठीक है। मतलब क्या है कि यही चीजें आपको ज्यादा फंसा सकती हैं कि आप एफ एक्स किस प्रकार लें, एफ एक्स किस प्रकार आप लें। क्वेश्चन में दो जो भी क्वेश्चन दिया है उससे आप छोटा एक एफ एक्स ढूंढ लें या फिर बड़ा ढूंढ लें, और उस जो छोटा और बड़ा एफ एक्स आपने ढूंढा है उसकी नेचर भी एनालिसिस कर लें, ठीक है। यानी कि एफ एक्स जब बड़ा होगा तो एफ एक्स जब आप बड़ा ढूंढे हैं तो भाई एफ एक्स जब कन्वर्जेंट है, इसकी नेचर भी आपको पता होनी चाहिए कि कन्वर्जेंट है, तो फाई एक्स भी जो होगा आपका कन्वर्जेंट हो रहा होगा। जब एफ एक्स आपका छोटा ले रहे हैं, फाई एक्स से छोटा कुछ ले रहे हैं, तो फाई एक्स से आप जब छोटा एफ एक्स ले रहे हैं तो एफ एक्स जब डाइवर्जेंट हो रहा होगा तो हम कह देंगे कि फाई एक्स भी डाइवर्जेंट हो रहा होगा। अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, अपने क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं और क्वेश्चन देखते हैं एक बार कैसा था। क्वेश्चन अपना है यहाँ पर, तो ये हम तो काफी नीचे आ गए हैं क्या, ये देखिए अपना क्वेश्चन है क्या, नहीं क्वेश्चन तो इधर है, क्वेश्चन भी भूल गया क्या, हाँ ये क्वेश्चन है, इसको हम लोग उठाते हैं और नीचे लाते हैं। तो ये क्वेश्चन है, तो देखिए इससे हम रिलेटेड कुछ छोटा या बड़ा फाइंड कर पा रहे हैं क्या, test the convergence of this. तो हम लोग लेट कर लेंगे, लेट फाई एक्स भी, लेट सॉल्यूशन लिखिए, solution let phi x equal, हम फाई एक्स क्या जो क्वेश्चन में हमें फाइंड करना है उसी ही फाई एक्स हम लेके चलते हैं, cos x by one plus x square. अब हमें क्या एक एफ एक्स ढूंढना रहता है, ठीक है, and and f x equal, हम एफ एक्स किस प्रकार से ढूंढ रहे हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा, वन प्लस एक्स स्क्वायर, हमने फाई एक्स ले लिया और एफ एक्स ले लिया, फाई एक्स ले, लेट कर लिया एंड एफ एक्स लेट कर लिया है। अब यहाँ पर देखेंगे क्या, यहाँ पर देखेंगे क्या हमने फाई एक्स और एफ एक्स किस प्रकार से लेट किया है। तो आ, मैं अगर आपसे कहूं कि जो कॉस होता है, जो कॉस एक्स होता है वह क्या लेस देन और इक्वल वन नहीं होता है, ठीक है। कॉस की वैल्यू हमेशा एक होगी या फिर एक से छोटी ही कोई वैल्यू होगी, इतनी बातें आपको स्पष्ट हो रही होंगी। यानी कि मॉड कॉस एक्स जो होता है वह माइन जो कॉस एक्स होता है वो माइनस वन टू वन होता है, ठीक है। इतनी बातें स्पष्ट हो रही होंगी आपको। यहाँ पर आप लिख भी सकते हैं क्या, यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, मॉड कॉस एक्स जो होता है आपका वो लेस देन इक्वल वन होता है, ठीक है, ये लेस देन इक्वल वन होता है। तो कॉस एक्स जो होगा क्या वह लेस देन और इक्वल वन नहीं होगा, क्या वह लेस देन और इक्वल वन नहीं होगा? आप बताइए, ये मॉड कॉस जो होगा क्या वह लेस देन इक्वल नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो मॉड एक्स यानी कि दोनों तरफ हम वन प्लस एक्स स्क्वायर का डिवाइड करते तो भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा होगा। तो यहाँ पर हम दोनों तरफ डिवाइड कर लेते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर। ये मोटा मोटी कंसेप्ट है आपको समझाने के लिए, हालांकि ऐसे समझाना भी कोई बढ़िया बात नहीं है कि आपको ऐसे समझाया जाए। तो जो यह आपका मोड, इतनी बातें आपको क्लियर हो पा रही है कि हमने कैसे किया है कि कॉस जो कॉस की जो वैल्यू होती है वह एक से छोटी ही होती है, तो हमने पहले वो लिखा, फिर दोनों तरफ डिनोमिनेटर में वन प्लस एक्स स्क्वायर लगा दिया। यह बातें इतनी नीच, नीचे लेवल से नहीं बतानी चाहिए थी हमें, डायरेक्ट ऐसे लिख कर बता देना चाहिए कि कॉस एक्स की जो वैल्यू होती है वो एक से छोटी होती है और ये जो पूरी टर्म होगी एक से छोटी होगी। तो हमने कंपैरिजन टेस्ट में क्या देखा था कि जो फाई एक्स होगा उसके लिए हम एक ऐसा एफ एक्स ढूंढ पा रहे होंगे जिससे कि फाई एक्स से कोई वैल्यू बड़ी हो जाए या छोटी हो जाए। तो यहाँ से देखिए ये फाई एक्स से बड़ी वैल्यू हो गई है, यानी कि ये जो टर्म होगी वह बड़ी होगी, ये जो टर्म होगी आपकी वह बड़ी होगी। तो बड़ी वाले के लिए हमने क्या चीज पढ़ी थी, यानी कि एफ एक्स जब बड़ा हो रहा हो तो एफ एक्स जब बड़ा है तो एफ एक्स जब कन्वर्जेंट हो जाएगा तो इसका मतलब होगा कि फाई एक्स भी कन्वर्जेंट हो गया।
ठीक है। तो अब इसकी कन्वर्जेंसी के बारे में हम लोग चेक कर रहे होंगे, तो इसकी कन्वर्जेंसी हम लोग किस प्रकार से लिख पा रहे होंगे। इसकी कन्वर्जेंस, इसकी कन्वर्जेंसी निकालने के लिए हम सबसे पहले इंटीग्रेट करेंगे। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, सबसे पहले इंटीग्रेट करेंगे, यानी कि ये जो एफ एक्स है ये देखेंगे क्या यह कन्वर्जेंट हो रहा है या फिर यह डाइवर्जेंट हो रहा है। इसकी कन्वर्जेंसी चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे आल्सो, ये तो आपकी हो गई कि जो फाइव एक्स है वो लेस देन हो गया f x, and also, and also क्या हो रहा होगा कि जो इंटीग्रेशन हो रहा होगा जीरो से इनफाइनाइट पर one by one plus x square d x. अब इसकी हम लोग पता कर लें क्या है, डाइवर्जेंट है या कन्वर्जेंट है। तो ये चीजें आपको क्या निकल कर आ रही होंगी, ये चीजें आपको निकल कर आ रही होंगी, या फिर आप चाहें तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, यहाँ थोड़ा सा मूविंग कर लीजिए और आप ऐसे पिंक कलर से आपने दिखाया कि आपने क्या कर रहे हैं। तो जीरो से इनफाइनाइट, जीरो से है ना, हाँ जीरो से infinite f x d x, f x d x को आप इस प्रकार से लिख रहे हैं। अब इसकी इंटीग्रेशन को सॉल्व कर लीजिए, तो इसकी इंटीग्रेशन को आप किस प्रकार सॉल्व करेंगे, इसकी इंटीग्रेशन को आप लिख पा रहे होंगे कुछ इस प्रकार से कि हाँ, इसकी इंटीग्रेशन को आप कुछ इस प्रकार से लिख पा रहे होंगे कि यह जो होगा वह होगा, यह जो होगा आपका वो क्या होगा, यह होगा integration one, integration one plus x square क्या होता है, tan inverse x, tan inverse x, tan inverse x होगा, ठीक है। अब लिमिट इस पर हम लोग क्या लगा देंगे, zero to infinite, zero to infinite. अब देखिए जब लिमिट को इनफाइनाइट पुट करेंगे तो आपके पास नाइन पाई बाई टू आएगा और जीरो टेन जीरो कब होता है, जब वैल्यू आपकी जीरो होती है। तो यानी कि यहाँ से आप लोग लिख देते हैं pi by two minus zero, और ये आपका निकल कर आता है क्या, pi by two. I think आपको इतनी बातें स्पष्ट हो रही होंगी। इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है कि एफ एक्स जो है, एफ एक्स जो है इसकी वैल्यू हमें मिल चुकी है जो कि फाइनाइट है। एफ एक्स की वैल्यू जब फाइनाइट होती है, किसी भी इंटीग्रेशन की वैल्यू जब फाइनाइट होती है तो वह कन्वर्जेंट हो रहा होता है, वह कन्वर्जेंट हो रहा होता है। तो अब हम लोग यहाँ पर लिख देंगे क्या, फाइनाइट, इस पाई बाई टू के पास हम लोग लिख देते हैं क्या, फाइनाइट, फाइनाइट एंड फाइनाइट। यहाँ पर डायरेक्ट आप फाइनाइट लिख दीजिए, finite value, finite value, finite value होती है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि एफ एक्स जो होगा वो आपका कन्वर्जेंट होगा। This implies, this implies f x This this implies integration 0 to infinite f x d x जो है आपका इज कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट। इसका मतलब कन्वर्जेंट हो गया। दिस इंप्लाइज कि एफ एक्स जो होगा आपका कन्वर्जेंट होगा। तो देन बाय कंपैरिजन टेस्ट यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, by comparison test, comparison test, by comparison test हम लोग क्या लिख सकते हैं, बाय कंपैरिजन टेस्ट हम लोग लिख सकते हैं क्या कि phi x integration zero to infinite phi x d x is also convergent. आप यहाँ पे जो f x d phi x हमने लिखा है इसको डायरेक्ट जो आपको क्वेश्चन में गिवन है that is integration zero to infinite cos x by one plus x square d x is convergent, आप लोग लिख सकते हैं बाय कंपैरिजन टेस्ट। ठीक है, यानी कि हमने क्या किया है देखिए एक बार, हमने, हमने, हमें, हमें जो क्वेश्चन में गिवन था इम्प्रॉपर इंटीग्रल, हमें लगा कि इससे छोटा हम लोग कुछ वैल्यू फाइंड आउट कर पा रहे होंगे, तब हमने सोचा कि इस पर क्यों ना कंपैरिजन टेस्ट लगा दिया जाए, इस पर कंपैरिजन टेस्ट लगा दिया जाए। तो कंपैरिजन हमने जब क्वेश्चन को देखा तो सबसे पहले यही देख लिया कि कॉस एक्स जो होगा वह वन से तो छोटा होगा अक्सर, और दोनों तरफ हमने डिवाइड में लगा दिया है वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर हमने फाइव एक्स मान लिया जो अपने क्वेश्चन में गिवन था, और एफ एक्स हमने ऐसा ढूँढने का प्रयास कर लिया है कि जिससे छोटा हमें फाइव एक्स मिल जाए। एफ एक्स हमें बड़ा मिला, फाइव एक्स छोटा मिला, और बड़े के लिए हमने कंपैरिजन टेस्ट में पढ़ा है कि जब कोई फंक्शन की जब फाइव एक्स छोटा होता है एफ एक्स बड़ा होता है, तो जब एफ एक्स की नेचर कन्वर्जेंट होती है तो इसका मतलब होता है कि जो छोटा यानी कि जो फंक्शन फाइव एक्स है वह भी कन्वर्जेंट हो रहा होगा। तो हमने एफ एक्स के लिए सॉल्व किया है, तो एफ एक्स कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट है इसको पता लगाने के लिए सॉल्व किया है। तो देखिए यहाँ पर जो अपना एफ एक्स है उसको इंटीग्रेट किया है तो हमें हमारे पास एक फाइनाइट वैल्यू आ रही होगी। तो जिस किसी भी इम्प्रॉपर इंटीग्रल की, किसी भी इंटीग्रल की ही या प्रॉपर या इम्प्रॉपर जब वैल्यू फाइनाइट आ रही होती है तो हम कह देते हैं कि यह कन्वर्जेंट हो रही है। ठीक है, तो यह इंटीग्रेशन आपकी कन्वर्जेंट है। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया अगर ये बड़ी वाली टर्म यानी जो बड़ा है एफ एक्स जो बड़ा है वह फाइनाइट आ रहा है यानी कि वह कन्वर्जेंट हो रहा है, तो इसका मतलब बाय कंपैरिजन टेस्ट यही होगा कि जो आपका फाइव एक्स आपने लिया है वह भी कन्वर्जेंट होना चाहिए। तो हमने यहाँ पर डायरेक्ट क्या से लिख दिया है कि this implies f x is convergent by comparison test, then by comparison test यहाँ पर लिख सकते हैं आप इसे, then ये क्या हो रहा भाई, छोड़ दीजिए। हाँ, तो लिख सकते हैं then, then by comparison test. तो, तो कंपैरिजन टेस्ट से ये जो आपका फंक्शन है, अ, फाई, अ, जो फाई एक्स है, यानी कि जो क्वेश्चन में गिवन है, इज आल्सो कन्वर्जेंट। तो यानी कि हमें फाई एक्स भी अपना कन्वर्जेंट मिल चुका है। अब हम लोग, अ, प्रैक्टिस करेंगे इस पर बेस्ड कुछ और क्वेश्चन होते हैं, उसको आप लोग देख लीजिएगा। जैसे कि एक होता है sine, uh, square x by x square d x, इस टाइप के क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कीजिएगा जो कि आपके पास यहाँ पर गिवन है। या फिर मैं इसको भी सॉल्व करा दूं क्या, ये भी काफी इंपॉर्टेंट होता है, मैं प्रयास कर रहा हूं इसको भी आपको सॉल्व करा दूं। अब हम लोग एक और क्वेश्चन को डिस्कस कर ही लेते हैं। कर लेने से आपके पास एक, अ, लाभ ये होगा कि हाँ, यहाँ एक क्वेश्चन आपको इस प्रकार से भी देखने को मिल जाता है जो कि इसी कॉन्सेप्ट पर सॉल्व होता है। क्वेश्चन आपको ऐसे देता है, test the convergence of the, या फिर हम थोड़ा और साफ साफ ही लिख देते हैं। क्या साफ साफ कैसे लिख देते हो सर, यहाँ देखिए, यहाँ ही लिख के उसको ऊपर ड्रैग कर देंगे, test the convergence, convergence of, इस बार आपको देगा साइन का, zero to infinite sine square x by x square d x. अब आप कह रहे होंगे सर ये तो प्रीवियस के जैसे ही क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट लॉजिक से यूज होता है, सॉल्व होता है, इसके लिए मैं आपको, अ, करा रहा हूँ ये चीजें। देखिए ड्रैग करने में ही समस्याएँ आ रही होती हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए आप, देखिए test the convergence of zero to infinite और sine square x x square d x. तो यहाँ पर देख रहे होंगे आप क्या कि जो साइन स्क्वायर एक्स है वहां पर क्या था, cos x by one plus x square था, यहाँ पर एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर जो एफ एक्स आप ले रहे होंगे उसमें थोड़ी सी खासियत होगी, जैसे कि आप यहाँ पर सॉल्व कीजिए। हम लोग यहाँ पर सॉल्यूशन सबसे पहले लिख देते हैं, सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन किस प्रकार से लिख रहे होते हैं, यहाँ पर लेट कर लेंगे। सबसे पहले हम लोग फाई एक्स जो, अ, क्वेश्चन में गिवन रहता है उसे ही मानते हैं। Let phi x equal phi x किसे मानेंगे हम भाई, यही इसी को पूरा फाई एक्स मान लेते हैं, sine square x by x square. ये दोनों क्वेश्चन आप प्रैक्टिस में जरूर करिएगा। लेट एंड एंड हम लोग क्या कर लेंगे, एंड एंड में हम फाइव एक्स हो गया और यहाँ पर एक क्या एफ एक्स लेते हैं, तो एंड एफ एक्स इक्वल। अब एफ एक्स किस प्रकार से लेंगे, तो देखिए यहाँ पर साइन की जो मोड साइन की वैल्यू होगी वो मोड साइन की वैल्यू लेस देन वन होगी, ठीक है, तो इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। यहाँ पर आप सीधे एफ एक्स की जगह आप वन लिख सकते हैं बड़े आराम से और डिवाइड में। अब देखिए जो एक्स स्क्वायर है दोनों तरफ है डिवाइड में, तो दोनों तरफ डिवाइड लगा दीजिए। आई थिंक आपको इतनी बातें स्पष्ट हो रही होंगी। अब यहाँ पर दिखा दीजिए कि जो एफ एक्स है वह फाइव एक्स से किस प्रकार से रिलेटेड होगा, ठीक है। इतनी बातें फाइव एक्स आपने कैसे निकाला कि हमने देखा कि जो साइन की वैल्यू होगी वो मोड साइन की जो वैल्यू होगी वो वन से छोटी ही होगी या फिर बराबर होगी, और दोनों तरफ नीचे डिवाइड लगा देंगे एक्स स्क्वायर का तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बताने का सेंस हमारा यह है कि आप बस रफली आइडिया लगा पाए, ऐसे एग्जैक्ट कहना तो सही नहीं होता है। तो यहाँ पर आप देखिए क्या आप यहाँ से ऐसे लिख पा रहे होंगे क्या कि जो साइन स्क्वायर एक्स है वह लेस देन वन होगा, ठीक है। डिवाइड में हमने दोनों तरफ एक्स स्क्वायर लगा दिया, डिवाइड में दोनों तरफ हमने एक्स स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। इतनी बातें आपको स्पष्ट हो रही हैं, आई थिंक आपको बातें इतनी स्पष्ट हो रही होंगी। तो हमने क्या किया, ये पूरा मॉड्यूलस ले लो भाई, मॉड्यूलस ले लोगे तो, और हमें पता भी है कि जो साइन की वैल्यू, साइन एक्स की वैल्यू होती है वो लेस देन वन होती है। अब आपने, हमने जब पढ़ा रहा था थियरी में तो आपको ये बात बताई थी कि वन बाई एक्स की पावर में स्क्वायर हो, यानी कि जब, जब स्क्वायर हो, यानी कि जब ये वैल्यू एक्स की पावर में एन वाली जो वैल्यू है वह ग्रेटर देन वन होती है तो कन्वर्जेंट होती है। आप कह रहे होंगे सर हम नहीं मानेंगे तो हमको दिखाई दीजिए, तो ये चीजें मैं आपको दिखा भी देता हूँ। क्या ये चीजें मैं आपको दिखा देता हूँ, एक सेकेंड, एक सेकेंड मैं आपको ये चीजें दिखा देता हूँ। चीजें हैं, चीजें हैं कहाँ, हाँ यहाँ पर अगर आप देख पा रहे होंगे तो मिल गई क्या, कंपैरिजन टेस्ट से पहले कराई थी हमने, हाँ यहाँ देखिए, हाँ हमने ये चीजें आपको बताई थी, ये चीजें आपको बताई थी कि चेक, आई थिंक ये स्लाइड आपको ब्लर दिख रहा होगा। ब्लर क्यों दिख रहा है, ये बोर्ड में थोड़ी सी दिक्कत आ गई इसलिए आपको ये ब्लर दिख रहा है, तो यहाँ तो ब्लर दिख रहा होगा। हमने आपको बताया था कि कन्वर्जेंसी जब टेस्ट कर रहे होते हैं आप जीरो टू इनफाइनाइट, इसी मैं कलर चेंज करके लिख देता हूँ ताकि आपको स्पष्ट हो रहा हो कुछ बातें। यहाँ देखिए कि convergency a to infinite d x by x to the power n जो होती है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि एन की वैल्यू जब ग्रेटर देन वन होती है तो क्या होती है, यानी कि केस वन लेंगे हम, केस फर्स्ट लेंगे, केस सेकेंड लेंगे एंड केस थर्ड लेंगे।
तो देखेंगे केस फर्स्ट में जब हम लोग लेंगे तो हम क्या ले रहे होंगे कि जो वैल्यू होती है, जो वैल्यू होती है उसे लेस लें या फिर greater than n greater than one, फिर हम लोग लेंगे एक बार n लेस देन वन, फिर एक बार हम लोग लेंगे n इक्वल वन। तो हमारे पास क्या वैल्यू निकल कर आ रही होगी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो जब n is greater than one ले रहे होंगे तो हमारे पास, हमारे पास वैल्यू जो बनकर आ रही होगी वो इस प्रकार से आ रही होगी कि ग्रेटर देन वन, यानी कि integration a to infinite d x by greater than one है, यानी कि वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो एक्स स्क्वायर हो गया, एक्स स्क्वायर, फिर इंटीग्रेशन कॉमा लगाएं a to infinite d x by x cube. तो इस प्रकार की जब वैल्यू आ रही होगी तो हम कहेंगे क्या ये कन्वर्जेंट होता है, ये कन्वर्जेंट होता है, तो ये कन्वर्जेंट होता है। लेकिन अब देखिए जब लेस देन वन होगा तो इस प्रकार से आपके पास a to the power a to infinite d x by x की पावर लेस देन वन कर दीजिए, आप निगेटिव में कर दीजिए या फिर आप लेस देन वन करने का मतलब है कि आप हाफ में भी कर सकते हैं, x to the power one by two, इस प्रकार की जो वैल्यू आ रही होगी एंड सो ऑन। एन की वैल्यू जब वन होगी यानी कि चीजें आपको a to infinite d x by x, बस ओनली एक्स आ रहा होगा, तो इसके लिए जो वैल्यू होगी वो क्या होगी इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए यहाँ पर जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो रही हो रही होगी यानी कि एक्स स्क्वायर हो गया, नीचे एक्स क्यूब हो गया, तो ये चीजें आपको कन्वर्ज करती हुई नजर आएगी, कन्वर कन्वर्ज करती हुई नजर आएगी। जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी यानी कि जब एन की वैल्यू जो होगी वह लेस देन वन होगी तो इस बार यह चीजें आपको डाइवर्जेंट करती हुई नजर आएंगी। एन की वैल्यू लेस देन वन तो यह चीजें डाइवर्ज करेगी, डाइवर्ज करेगी। अब देखते हैं जब एन की वैल्यू ग्रेटर इक्वल वन होता है तो एन की वैल्यू जब इक्वल होता है तो भी आपको डाइवर्जेंट करता हुआ नजर आता है। एन की वैल्यू वन होता है तो भी आपको डाइवर्जेंट, यानी कि कन्वर्जेंट तभी होगी जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी। लेस देन वन होगी तो भी आपको डाइवर्ज करता, एन की वैल्यू लेस देन वन होगी तो भी डाइवर्ज करेगा, एन की वैल्यू वन होगी तो भी आपको डाइवर्ज कर रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन यानी कि d x by x square x cube, इस प्रकार की जब वैल्यू आपको मिल रही होगी तो आप कहेंगे क्या कि वह कन्वर्जेंट हो रहा है, वह कन्वर्जेंट हो रहा है। तो हम लोग आते हैं सीधे अपने क्वेश्चन पर। तो हमें यहाँ से देखने को क्या मिलता है कि जो यह एफ एक्स हमने देख रहे हैं, ये एफ एक्स की जब नेचर हम लोग डिफाइन कर रहे होंगे तो यहाँ से हम लोग and also and also, also हमें क्या पता है कि जो इंटीग्रेशन, जो integration a to infinite f x d x है वह इक्वल किसके हो रहा होगा, वह इक्वल हो रहा होगा इंटीग्रेशन जीरो टू इनफाइनाइट, यहाँ लिमिट जीरो है ना, जीरो टू इनफाइनाइट, इसे भी आप लोग कर लीजिए इरेज, ठीक है, zero to infinite f x की जगह आपको दिया है one by x square d x, ठीक है, one square integration zero to infinite one by x square d x. अब इसकी वैल्यू आप लोग किस प्रकार से देख पा रहे होंगे कि जो, अ, एन की वैल्यू यहाँ पर देखिए एक्स के पावर में टू है, तो हमने क्या पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा हुआ है कि हियर एन की जो वैल्यू है ग्रेटर देन वन है, ठीक है, एन की वैल्यू जो ग्रेटर देन वन है तो यह चीजें कन्वर्जेंट हो जाती है, then converge, then integration zero to infinite d x by x n is convergent. हमने, हमने ये बता दिया कि जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन होती है तब जो d x by x to the power n होती है वो कन्वर्जेंट होती है। यहाँ पर ए लिख दीजिए क्योंकि यह जनरल बात हमने कर रही है, हमने इस लिमिट पर बात नहीं की। हमने ये बताया है कि जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन हो जाती है तो यह जो चीज टर्म होती है वो कन्वर्जेंट हो जाती है। तो अब एक और स्लाइड हम लोग आगे बढ़ते हैं और फिर क्या देखते हैं, क्या this implies integration zero to infinite one by x square is convergent. Convergent. This implies कि ये कन्वर्जेंट हो गया by then by then by comparison test, then by comparison test हम लोग क्या कर सकते हैं कि जो आपका sine square x by x square d x होगा integration zero to infinite is also convergent.
ठीक है, यहाँ से देखिए हमने क्या किया, एक बार मैं क्विकली आपको बता देता हूँ तो आप यहाँ से क्या समझ पा रहे होंगे। टेस्ट द कन्वर्जेंस ऑफ हमें दे दिया एक इम्प्रॉपर इंटीग्रल, जहां पर हमें फाई एक्स तो यही लेकर चलेंगे, एफ एक्स हम लोग को ढूंढना रहता है, तो एफ एक्स हम लोग देखेंगे साइन की वैल्यू क्या मैक्सिमम वन हो सकती है, तो भाई हमने मैक्स ग्रेट क्या हो, साइन की वैल्यू जो होती है वो लेस देन और इक्वल वन हो जाती है, मोड साइन की वैल्यू। दोनों तरफ हमने क्या किया, एक्स स्क्वायर लगा दिया है, तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, ऐसा मोटा मोटी हम लोग मान के चलते हैं। एंड आल्सो हमने यह दिखा दिया है कि यह जो इंटीग्रल है वन बाई एक्स स्क्वायर, यानी कि ये जो बड़ा है फाई एक्स है, जो हमारा एफ एक्स है वह बड़ा है, तो हम लोग क्या इस एफ एक्स के लिए हम लोग चेक करेंगे क्या है कन्वर्ज हो रहा है या फिर यह डाइवर्जेंट हो रहा है, तो हम लोग इसकी इंटीग्रेशन को सॉल्व करेंगे। नहीं, हमें एक पहले से कुछ पता है कि जब एन की वैल्यू लेस ग्रेटर देन वन होती है देन जो इंटीग्रेशन होता है a to infinite d x by x to the power n is convergent होता है, वह कन्वर्जेंट हो जाता है। तो हम लोग को तो ये पहले से पता चल गया कि ये जो पूरी टर्म होगी वो कन्वर्जेंट होगी, तो हम लोग कहें कि then by comparison test, comparison test के माध्यम से हम लोग यह बता सकते हैं जो आपका फाई एक्स है यह भी आपका कन्वर्जेंट हो रहा होगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को ऊपर बढ़ते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास गिवन है कि देखिए test the convergence of this. तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यह भी जीरो टू इनफाइनाइट जा रहा है, यानी कि ये भी आपका इम्प्रॉपर इंटीग्रल है, इम्प्रॉपर इंटीग्रल बन रहा है। फिर हमने आपसे ये बात कही थी कि यह आप देखिए कि आप इससे कंपैरिजन टेस्ट लगा पाएंगे, डिजिटल टेस्ट लगा पाएंगे या फिर कौन सा टेस्ट लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे गामा बीटा फंक्शन तो आप लगाएंगे नहीं, जाहिर सी बात है, इतनी बात है, तो इसके लिए मैं उसका नाम नहीं लिखा हूँ। मैंने आपसे कहा था कि जब सिर्फ अलजेब्रा का फंक्शन दिख रहा हो आपको, अलजेब्राइक फंक्शन, यहाँ पर देखिए सिर्फ एक्स ही एक्स है, कोई दो फंक्शन नहीं है, सिर्फ अलजेब्रा यानी कि एक्स के पावर में कुछ है, समथिंग है और एक्स है। तो जब इस प्रकार से आपको दिख रहा होता है तो हम कहते हैं क्या कि यह यहाँ पर आप यूज करिए कन्वर्जेंसी के लिए, आप यूज कीजिए म्यू टेस्ट को, म्यू टेस्ट को, म्यू टेस्ट को आप यूज करिए। तो म्यू टेस्ट को आप यूज करेंगे, इससे पहले मैं आपको चाहता हूँ शॉर्ट टर्म में मैं आपको म्यू टेस्ट को दिखाई दूं, बता ही दूं। तो आप एक बार यहाँ पर आइएगा और मैं आपको म्यू टेस्ट से एक बार रूबरू कराता हूँ। तो यह देखिए आपका एक म्यू टेस्ट हो गया। तो म्यू टेस्ट में क्या चीजें कहता है कि let f x be a bounded and integrable function in interval a to infinite a greater than zero, यानी कि कोई पॉजिटिव है देन, मतलब ये इसका कहने का सिर्फ मतलब यह है कि यहाँ से a to infinite f x कर रहे हैं आप, बस एफ एक्स डी एक्स कर रहे हैं, बस इसका कहने का मतलब यही है, ज्यादा आप चिंतित ना हो जाए कि लैंग्वेज क्या लिखा है। फिर कह रहा है क्या बाउंडेड इंटीग्रेबल फंक्शन होना चाहिए एफ एक्स। तो आपसे कहा क्या रहा है कि जब एफ एक्स जो होगा is convergent if there is a number mu, mu greater than one, यह कन्वर्जेंट होगा जब म्यू ग्रेटर देन वन होगा सच दैट कि लिमिट जो होगा आपका x to the power mu f x exist कर रहा होगा। ठीक है, इतनी बातें आपको स्पष्ट नहीं हो पा रही होंगी क्योंकि आप यहाँ पर म्यू को नहीं समझ पा रहे हैं म्यू क्या है। और दूसरी कंडीशन में आपको जो दिया है वह दिया है कि जो एफ एक्स होगा वह डाइवर्जेंट होगा if there is a number mu greater less than और इक्वल वन सच दैट कि यह लिमिट जो होगी आपको एग्जिस्ट कर रही होगी, जो कि जीरो के बराबर नहीं होगी, फाइनाइट और इनफाइनाइट भी हो सकती होने का चांसेस रहता है। तो यहाँ पर देखिए कि म्यू को आप क्या लिख पा रहे होंगे, यहाँ पर मैं आप म्यू कैसे फाइंड आउट होता है, तो म्यू होता है, यहाँ पर आइए और आप कलर ले लीजिए red, mu, mu equal, mu equal highest I E G H highest power of x of x in denominator, d no deno डिनोम बस लिख दे रहा हूँ, और minus highest highest power of x in numerator. यानी कि यह एक अलजेब्राइक फंक्शन है, इसलिए आपको म्यू की जो वैल्यू होती है वो highest power of x in denominator, यानी डिनोमिनेटर में एक्स की जो हाईएस्ट पावर होगी उसको घटा देंगे highest power of x in numerator. तो हमें म्यू वाली चीजें तो लगभग क्लियर है, यानी कि हमें क्या करना होगा, ये कन्वर्जेंट होगा जब म्यू ग्रेटर देन वन होगा, म्यू ग्रेटर देन होगा और क्या हो रहा होगा, लिमिट आपका x tending to infinite x to the power mu f x जो होगा एग्जिस्ट हो रहा होगा। तो एक सेकंड में इस क्वेश्चन को करने का प्रयास करते हैं हम लोग, तो कैसे करेंगे ये आप लोग देखिएगा। यहाँ पर लिखते हैं सॉल्यूशन, और पेन को कर लें अगर छोटा से छोटा तो आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आई थिंक। यहाँ पर हम लोग एफ एक्स लिखेंगे, लेट लेट एफ एक्स जो है आपका वह है, लेट एफ एक्स लिखिए या फिर आप सबसे पहले क्या कीजिए कि म्यू ही फाइंड करने का प्रयास कीजिए कि let f x equal to zero to infinite d x by x to the power one by three, या फिर इसको सम अप करके लिख दे क्या मैं, हम x to the power one by three, चलिए जाने दीजिए, वन प्लस एक्स के पावर में वन बाई टू, ठीक है। अब हम लोग क्या म्यू निकालने का प्रयास करते हैं ना, तो यहाँ से म्यू आपके क्या आएगा, highest power of, highest power of x in denominator, तो हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर one, x to the power one by three रहेगा। यहाँ पर देखिए ये जब one by three plus one by two हो रहा होगा तो आपके पास क्या हो रहा होगा, six two plus three, I think बात स्पष्ट हो रही है, फाइव बाई सिक्स। तो यहाँ पर जो एक्स हो रहा होगा वह आपका x to the power five by six minus ऊपर एक्स की कोई पावर नहीं है तो जीरो हो रहा होगा। आई थिंक आप इतनी बातें को स्पष्ट करोगे। हाईएस्ट पावर ऑफ एक्स यानी कि इन दोनों पावर को हमने ऐड करके देखा है कि वह क्या बन रहा है, तो वो बन रहा है आपके नीचे डिनोमिनेटर में, यानी कि यहाँ से जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर आएगा x की एक पावर आएगी x to the power one by three, और यहाँ पर जब आप मल्टीप्लाई कर रहे होंगे तो ये आपकी बन करा रही होगी इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या बन कर रहा है x to the power five by six. तो हमें वही लेना है जो न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर में हाईएस्ट पावर हो गई एक्स का, तो हमने ले लिया है और इस चीज को हम लोग करते हैं यहाँ से रफ। अब हम क्या देखेंगे, म्यू हमारे पास आ गया, यानी कि ये जो म्यू है, ये जो म्यू है, आ, म्यू है हमारे पास हाईएस्ट पावर ना, ये हाईएस्ट पावर क्या निकल कर आया five by six minus zero, यानी कि जो म्यू है, म्यू जो कि म्यू है आपका वह क्या आ गया है फाइव बाई सिक्स, और यह क्या है आपका पॉजिटिव वैल्यू, यानी कि म्यू जो है वह ग्रेटर देन वन है, यानी कि यह ग्रेटर देन वन है। हमारे पास कंडीशन क्या बन रहा था, एक सेकंड मैं आपको दिखा देता हूँ कि म्यू जब ग्रेटर देन वन हो जाता है तब हम सिर्फ ये सच इसको लिमिट चेक कर लीजिए क्या एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो क्या है limit x tending to infinite x to the power mu f x, इसको हम लोग देख लेते हैं। ये हमारे पास ग्रेटर तो आ ही गया है, तो यहाँ से देखिए now limit now by mu test, now by mu test, mu test से हम लोग क्या चेक करते हैं, हम लोग लिमिट चेक करते हैं, क्या limit x tending to infinite x to the power mu f x, ये हम चेक करेंगे now by mu test. Mu test के ये चेक करेंगे क्या एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, हमारे पास ये चीजें बनकर आएंगी कुछ, limit x tending to infinite, x tending to infinite, x to the power mu, mu की वैल्यू फाइव बाई सिक्स आई है तो यहाँ पर लिखेंगे x to the power five by six. फिर हमारे पास एफ एक्स क्या है, एफ एक्स तो अपने हमने यही लिख चला है, एफ एक्स हमने क्या लिख चला है, एफ एक्स तो हम लिख चले हैं, एफ एक्स हम लिख चले हैं। लाइट कट हो गया क्या, कैमरा हमारा चल रहा है, लाइट कट हो गया, लेकिन हम लोग यहाँ पर देखिए एफ एक्स, एफ एक्स को हम लोग लिख चले हैं क्या, वन बाई एफ एक्स जब हम लोग लिख चले हैं तो यहाँ पे डी एक्स भी नहीं होगा ना, one by x, one by x, one by q, one by three plus one plus one plus x power one by two. I think आपको इतनी बातें स्पष्ट हो रही हैं। अब बस हमें यही चेक करना है क्या ये इसकी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं कर रही है। तो हम लोग इसको एक बार और लिख लेते हैं। तो क्या करेंगे, इसको कॉपी पेस्ट कर लें या फिर हम लोग आगे बढ़ें। तो यहाँ से देखिए इक्वल लिमिट, तो लाइट कट गई थी, लाइट कट गई थी, इसके लिए हमें वीडियो को पॉज करना पड़ा था। हम लोग यहाँ पर एक बार प्रीवियस में देख लेते हैं हमने कहाँ थे, इसकी लिमिट हम लोग चेक कर रहे हैं एग्जिस्ट करेगी कि नहीं करेगी, क्या करेगी कि कैसे होगी, ठीक है ना। तो इसकी लिमिट हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो लिमिट हो गया एक्स टेंडिंग टू इनफाइनाइट। ये देखिए अपना बोर्ड जो है इसको हम लोग टीचिंग मोड में कर ही लेते हैं क्योंकि हमने इसको सेव किया था ना अभी। हाँ, अब भाई आओ तुम, और यहाँ पर limit x tending to infinite, और हमें क्या था x to the power five by six, और यहाँ पर क्या आ रहा था वन बाई, यहाँ पर मैं एक बार देख ही लेता हूँ, five by six, one by x to the power one by three, x to the power one by three, फिर one plus x to the power one by two. ठीक है, इतनी बातें आपको लगभग स्पष्ट हो रही होंगी, हमने आई थिंक सही लिखा है। देखो limit x to the power five by six, one by x to the power three, one by three और one plus one by two. ठीक है, अब इसकी लिमिट हम लोग सीधे सिंपली चेक करते हैं। तो लिमिट चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, limit x tending to infinite x to the power five by six divide by multiply कर दो, ताकि तो, ताकि क्या होगा कि हमें लिमिट रखने में आसानी कुछ मिल रही होगी। यहाँ पर देखिए x to the power, या फिर आप एक काम और कीजिए, इस x to the power five by six को काटा जाए तो यानी कि x to the power one by two को भी हम लोग बाहर निकालें तो ये क्या चीज निकल कर आएगी, x to the power one by three यहाँ पर है ही, फिर हमने निकाल दिया बाहर x to the power one by two, बीच में क्या बचा आपका वन बाई One by x to the power one by two plus आपके पास बचा है वन। हमने क्या किया कि हमने किया यह कि यहाँ से भी हमने one x to the power one by two common निकाल लिया। अब ऐसा आप लोग लिमिट निकालने के लिए केस में करते थे, काफी प्रीवियस में करते थे आप, तो ये चीजें आपको बतानी पड़े तो ये काफी गुनाहगार वाली बातें हो गई भाई। X to the power five by six ऊपर है ही, नीचे देखिए जब बेस सेम होता है तो पावर एट हो जाता है, यानी कि जब one by three plus one by two करेंगे तो आपके पास x to the power five by six आ रहा होगा। फिर नीचे आपको क्या आ रहा होगा, one by x to the power one by two plus two plus one. ठीक है, इतनी बातें आपको स्पष्ट हो रही हैं। तो अब देखिए क्या इससे ये कट जाएगा, यानी कि ये चीजें आपके पास बनेगी limit x tending to infinite, x tending to infinite one upon one by x one by two one by two plus one. I think आप यहाँ तक बातें स्पष्ट कर पा रहे होंगे। आई थिंक आप अब यहाँ पर देखिए x की वैल्यू इनफाइनाइट पुट ही कर दें आप तो आपके पास क्या निकल कर आएगा, वन बाई, देखिए x की वैल्यू इनफाइनाइट पुट की है तो वन बाई इनफाइनाइट आपके पास जीरो प्लस वन होगा, जीरो प्लस वन, और ये इसे हम लोग लिख सकते हैं वन। यहाँ से हमने क्या देख लिया, इसकी वैल्यू दिस एग्जिस्ट कर रही है, यानी कि ये लिमिट आपकी एग्जिस्ट कर रही है, लिमिट आपको एग्जिस्ट कर रही है, यानी कि लिमिट की वैल्यू आ गई है वन। यहाँ से हमने इस चीज को काटा हुआ है, ठीक है, काटा हुआ है, और लिमिट हमारे पास आ गई है वन जो कि एग्जिस्ट कर रही है। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, और हमारे पास जो म्यू थी, म्यू की वैल्यू ग्रेट, ये म्यू तो लेस देन वन है ना भाई, ये जो म्यू है वह हमें एक ऑप्शन चूंकि सेव करने के बाद जो होता है हमारे पास, काफी मजेदार बात हो गई ना। यहाँ पर हमने, यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, अब हम mu equal to five by six that is less than one होता ना, ये लेस देन वन, भाई फाइव बाई सिक्स तो यानी कि लेस देन वन हो ही जाएगा, लेस देन वन है। तो हमारे पास क्या है, less than mu less than one है और ये लिमिट आपके पास एग्जिस्ट हो रही है। तो हम लोग, हम लोगों ने क्या पढ़ा हुआ है यहाँ पर देखिए, हमने पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा हुआ है, हमने पढ़ा हुआ है कि ये बोर्ड में थोड़ी सी एरर हो गई क्या, लेस देन वन हो और आपकी लिमिट एग्जिस्ट कर जाए तो हम कहते हैं क्या यह चीज़ें आपको डाइवर्जेंट होगी। तो हम लोग यहाँ पर आएँगे और यहाँ पर लिख देंगे देन बाई, लिखेंगे then by mu test, mu test, then by mu test अपने पास क्या था, zero to infinite d x x to the power one by three one plus x की power one by two is divergent. ये चीजें आपकी डाइवर्जेंट हो जा रही हैं, ये चीजें आपकी डाइवर्जेंट। ये कैसे हुई एक बार हम फास्ट ट्रैक में देख लेते हैं क्या, क्योंकि हमारे पास जो था वह लाइट कट जाने की वजह से पीपीटी जो है हमारी थोड़ी उल्टा सीधा हो गई। टेस्ट द कन्वर्जेंस ऑफ ये, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सिर्फ अलजेब्राइक फंक्शन दिया है, तो अलजेब्राइक फंक्शन ओनली जब होता है तो हम लोग भागते हैं कहाँ, म्यू टेस्ट की तरफ। तो हम लोग एफ एक्स को लेट कर लिया है, म्यू को हमने निकाला है, म्यू को होता है numerator highest power of x in numerator, तो in denominator minus highest power of x in denominator. तो न्यूमरेटर में हाईएस्ट पावर क्या है, फाइव बाई सिक्स है, और न्यूमरेटर में हाईएस्ट पावर क्या है, जीरो है। तो हमने म्यू निकाल लिया जो कि लेस देन वन आ रहा है। फिर लेस देन वन आता है तो हम लोग चेक करते हैं कि जो लिमिट है क्या हुआ, x to the power mu f x exist कर रही है कि नहीं कर रही है। तो हम लोग इसको चेक किए हैं, चेक किए हैं तो चेक जब लिमिट हमने किया तो वह वन आ रही थी, यानी कि फाइनाइट आ रही थी और एग्जिस्ट कर रही थी, फाइनाइट मीन्स एग्जिस्ट कर रही है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला, देन बाई म्यू टेस्ट। अब हम म्यू टेस्ट से कह सकते हैं क्या कि जो आपकी integration zero to infinite d x by x to the power one by three is divergent, यानी कि ये जो पूरा आपका इंटीग्रेशन होगा वह डाइवर्जेंट हो रहा होगा। तो आई थिंक आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया। अलजेब्राइक फंक्शन जहां भी दिए रहेंगे आप लगभग इसी प्रकार से उसको यूज कर रहे होंगे। अब थोड़ा प्रैक्टिस और कीजिएगा। नेक्स्ट टर्म में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। अब हम लोग करते हैं, आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने के बाद हम लोग देखते हैं क्या हमारे पास एक क्वेश्चन इस प्रकार से मिल सकता है क्या, proof gamma one equal to one. तो इसकी सोल्यूशन हम लोग लिखते हैं। तो गामा वन की डिफिनेशन, गामा की डिफिनेशन भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर हम लोग सोल्यूशन लिखते हैं, सोल्यूशन। तो सोल्यूशन में देखिए कि जो गामा की एन की वैल्यू होती है, आ, हम लोग क्या करेंगे, गामा एन, गामा एन की वैल्यू होती है zero to infinite e to the power minus x, ठीक है, e to the power minus x होता है, और उसके बाद x to the power n minus one d x, यही फार्मूला होता है गामा एन का। तो इस पे अब हमें निकालना क्या है, ये हमारा हो गया मान लीजिए इसे इक्वेशन वन। अब हमें गामा वन निकालना है तो पुट एन इक्वल वन, तो एन इक्वल वन पुट करेंगे तो यहाँ पे गामा वन हो जाएगा, ठीक है, ये, और ये निकलता हुआ निकल कर आ जाएगा zero to infinite e to the power minus x, और यहाँ पर x to the power n minus one है तो वन माइनस वन, एन की वैल्यू हमने वन पुट की है, डी एक्स। इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए x one minus one zero हो जाएगा, x to the power zero क्या होता है, वन होता है, यानी कि इसको ऐसे भी लिख सकते हैं e to the power zero infinite e to the power minus x x to the power zero d x, यानी कि यही चीज आपको कुछ इस प्रकार से बनती हुई नजर आएंगी क्या, e zero to the infinite e to the power minus x d x. अब इसकी इंटीग्रेशन को सॉल्व करते हैं हम, यानी कि equal zero to infinite e to the power minus x d x, इसको सॉल्व आउट करेंगे तो इंटीग्रेशन आपके पास क्या आएगा, minus e to the power minus x power limit zero to infinite. I think आप किसी इसकी इंटीग्रेशन कर पा रहे होंगे। इंटीग्रेशन यानी कि इस पर जब हम लोग जीरो पुट करेंगे, इनफाइनाइट पुट कर रहे होंगे, तो हमारे पास क्या मिलकर आ रहा होगा, हमारे पास क्या मिलकर आ रहा होगा, हमारे पास निकल कर आ रहा होगा, ये इस माइनस को बाहर निकाल दीजिए तो infinite e to the power minus infinite, यानी कि एक्स नीचे आकर इनफाइनाइट, यानी कि ये चीज आपको जीरो मिल रही होगी, माइनस जब जीरो पुट कर रहे होंगे तो आपके पास क्या निकल कर आ रहा होगा, वन निकल कर आ रहा होगा। यहाँ से आपको बातें क्या स्पष्ट हो रही होंगी कि इसकी लिमिट आपके पास वन निकल कर आ गई, यानी कि आपको आपने गामा वन की वैल्यू जो है वो वन मिल गई, गामा वन की वैल्यू वन मिल गई, गामा वन की वैल्यू वन मिल गई, गामा वन की वैल्यू, ठीक है। तो हमने क्या किया, प्रूफ कर दिया कि गामा वन की वैल्यू वन होती है, हमने सीधे गामा एन की डिफिनेशन लिखी है, उसमें एन की जगह वन पुट किया है, उसको सॉल्व किया है, तो इंटीग्रेशन की वैल्यू हमें मिलकर चली आई है गामा वन, और इसे लिख सकते हैं क्या, हेंस प्रूफ, हेंस प्रूफ हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं हेंस प्रूफ, हमने प्रूफ कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास बीटा से कुछ रिलेट करके है, beta m n equal to beta n m. तो हम लोग सबसे पहले बीटा एम एन की फार्मूला को लिखते हैं, यानी कि हम लोग आएंगे और यहाँ पर लिखेंगे प्रूफ, सोल्यूशन इसका लिख रहे होंगे, तो सोल्यूशन इसका किस प्रकार से लिख रहे होंगे हम लोग। सबसे पहले बीटा एम एन, बीटा ये क्या भाई हैंग कर रहा हो जब बोर्ड, तो हमारे पास एक ऑप्शन होता है, हम प्लस करेंगे, इस पर थोड़ा सा गूंजेंगे और इसको अंडू कर देंगे और इधर आएंगे। हमारे पास बीटा एम एन की जो वैल्यू होती है, यानी कि बीटा एम कोमा एन, ये तो गामा का डिफिनेशन लिख दिया सर, Beta m n, beta m n हमारे पास क्या निकल कर आता है, beta m n integration zero to one x to the power, x के पावर में हमारे पास क्या आ रहा होता है, m minus one, m minus one, फिर हमारे पास क्या आएगा one minus x, one minus x, और इस टाइम हमारे पास क्या आ रहा होगा एन माइनस वन, हमारे पास क्या आ रहा होगा एन, एम माइनस वन होता है एक बार n minus one d x. I think आपको इतनी बातें स्पष्ट होगी। बीटा एम एन की डिफिनेशन हमारे पास कुछ इस प्रकार से आ रही होगी। फिर हमने डिफिनिट इंटीग्रल की एक प्रॉपर्टी यहाँ पर थोड़ी सी यूज होती है, जो कि क्या होती है, यूज होती है जब आपको डिफिनिट इंटीग्रल में कुछ इस प्रकार से इंटीग्रेशन दिया होता है, zero to a to infinite कर लें या फिर जीरो टू ए कर लें, कुछ भी कर लें, zero to a f x d x, इस प्रकार से आपको दिया रहता है। तो आप क्या करते हैं, जीरो टू ए एक्स को आप एफ ए माइनस एक्स कर देते हैं ना, आप करते हैं a minus x d x, कुछ इस प्रकार से property of definite integral, prop of definite integral, definite integral की प्रॉपर्टी है ये। तो यहाँ से आते हैं हम लोग कलर की साइज थोड़ी सी बड़ी कर लेते हैं, यानी कि हमने लोअर अपर लिमिट में से एक्स, अपर लिमिट में से एक्स माइनस कर देते हैं तो भी हमारे पास कोई चेंजेस नहीं होता है। तो इस यहाँ से इस हम लोग क्या कर सकते हैं कि जीरो टू वन, अब x के जगह वन माइनस एक्स हम लोग रखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, one minus x m minus one, m minus one, one minus, इसे हम लोग बड़ा ब्रैकेट कर लें अगर, या फिर आप चाहें तो कर ली कर लें, वन माइनस एक्स, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप, हमने क्या किया, a minus x, definite integral की प्रॉपर्टी थी, अपर लिमिट में से हम लोग एक्स को घटा देते हैं तो भी हमारी प्रॉपर्टी, तो भी हमारे डिफिनेशन जो होता है वो में कोई चेंजेस नहीं होता है। हमने अपर लिमिट में से एक्स को घटा ही दिया है और यहाँ पर हम लोग आगे जब देख रहे होंगे तो क्या ये क्या हो रहा होगा, ये देखिए अगर आप, तो ये वन से वन कैंसिल आउट हो रहा होगा, यानी कि आप चाहें तो एन की वैल्यू पहले ही कर लीजिए, लेकिन आप ऐसे ही सॉल्व कीजिए, zero to one, zero to one, और यहाँ पर देखिए वन माइनस एक्स के पावर में एम माइनस वन, और देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आप क्या देख रहे होंगे, ये, ये मल्टीप्लाई पावर जो है वो करली ब्रैकेट के ऊपर है, ठीक है, यानी कि सब, यानी कि ये जो टर्म होती है वो मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो यहाँ से इस वन से इस वन को कैंसिल आउट कर देंगे, यानी कि ये हो जाएगा one minus one minus one minus one plus x के पावर में जो होगा वो होगा एन माइनस वन, ये जो होगा वो डी एक्स होगा, ठीक है। इतनी बातें आपको क्लियर आउट हो रही होंगी। अब हमारे पास जो वन वन है वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बन रहा होगा, तो यहाँ पर देखिए अगर आप, तो यहाँ पर आपके पास हो रहा होगा इंटीग्रेशन जीरो टू वन, एक बार हो रहा होगा one minus x to the power m minus one m minus one, think आप one minus x to power n minus one m minus one, फिर आपके पास x to the power n minus one, फिर आपके पास एक बार और होगा x to the power n minus one d x. इसको थोड़ा सा आप ऐसे करके लिख दें अगर, तो ये जीरो टू वन और एक्स के पावर में एन माइनस वन कर दें और यहाँ पर वन माइनस एक्स के पावर में एम माइनस वन कर दें डी एक्स। तो अगर आप यहाँ से कुछ रिलेट कर पाए तो देखें, अगर आप यहाँ, हाँ, यहाँ पर आप देखें तो बीटा एम एन क्या था, x to the power m minus one, और यहाँ पर देखिए x to the power n minus one, ठीक है। और यहाँ पर आइए आगे बढ़िए, वन माइनस एक्स के पावर में एन माइनस वन है, तो यहाँ पर देखिए वन माइनस एक्स के पावर एम माइनस वन, यानी कि सिर्फ एम और एन चेंज हो रहा है। तो इसे हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसे हम लोग लिख सकते हैं क्या, इसे हम लोग लिख सकते हैं कि यह बीटा सिर्फ एम एन चेंज हुआ ना, तो यहाँ था बीटा एम एन, तो ये हो जाएगा beta n comma m, beta n comma m, ठीक है। और यहाँ पर आ रहा था आपका beta n comma m, beta m comma n, यहाँ हो जाएगा beta m comma n, beta m comma n, यहाँ हो जाएगा beta m comma n, beta m comma n. तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो हम लोग चाहेंगे कि यहीं आपसे विदा लें। ये वीडियो बनकर हो चुकी है तकरीबन तिरपन मिनट की। कुछ इसमें कंसेप्ट और है बीटा एम एन, और वहाँ पर एबल टेस्ट, डिजिटली टेस्ट के बारे में भी हमने अभी, अ, क्वेश्चन नहीं प्रैक्टिस किया है, तो प्रयास करेंगे एक वीडियो और आए, और नहीं भी आ पाता है तो आप क्या कीजिएगा कि थोड़ा सा डिजिटली टेस्ट और एबल टेस्ट को देख लीजिएगा, relation between beta and gamma function देख लीजिएगा। हम प्रयास करेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपको कवर आउट कराएं। तब तक के लिए थैंक यू और आपका ऑल द बेस्ट। जो आपकी एग्जामिनेशन हो रही है, जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसके लिए आपको हार्दिक बधाई। आप अच्छे से करिए, एग्जामिनेशन आपका बेहतरीन हो। Thank you.